कि आपने कभी सोचा है कि जो खाना में खाते हैं उसमें कितनी कैलरी होती है इसका पता कैसे चलता है तो किसी खाद्य परदात में कितनी कैलरी होती है इसका पता इस यंत्र से लगाया जाता है जिसका नाम है बॉम कैलरी मीटर नाम में बलए ही बॉम हो लेकिन मजा लेकि यह में मेटल सिलेंडर होता है जो पानी से भरे दूसरे बॉक्स में डूबा होता है और इस बॉक्स में पंखी लगी होते है जो पानी को गुमाने के लिए और साथ में थर्मामीटर लगा होता है जो टमप्रेचर नपने के लिए होता है और पानी में डूबे हुए सिलेंडर में